हेलो नमस्ते, कैसे हैं दोस्तों? आशा करती हूँ कि आप सब एकदम स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं आज आप सबकी दोस्त और होस्ट ममिता शाह एक फिर से एक नया वीडियो लेके kesaria textile company की तरफ से आ चुकी हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, अगर नहीं किया है तो फटाफट से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ढेर सारा लाइक दो, इस वीडियोस को शेयर भी करो ताकि किसी को भी हमारे बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए या लेडीज़ वेयर के गारमेंट के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो उन तक ये वीडियोस और ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलना। तो आज मैं जो कलेक्शन आपके लिए लेके आई हूँ वो रहेगा cotton कलेक्शन। तो शुरू करते हैं हमारे कलेक्शन के साथ। कलेक्शन भी देखते जाइएगा दोस्तों और साथ में जो भी बातें करती हूँ वो सुनते जाइएगा ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। इस कैटलॉग का नाम रहेगा रासलीला। दोस्तों नाम ही इतना प्यारा है कि आप स्क्रीनशॉट नहीं लोगे तो भी आपको याद रहेगा। कैटलॉग खोल के पूरा डिज़ाइन खोल के आपको बता देती हूँ। ये इसका पल्लू देखिए कितना प्यारा सा और इतना प्यारा सा फैब्रिक है ना कि आपको क्या ही बताऊँ, इतनी खूबसूरती से इस साड़ी को बनाया गया है। इसका पल्लू का डिज़ाइन देखिए, एकदम बारीकी से इस डिज़ाइन को बनाया गया है। आपको मैं साड़ी की लेंथ भी एक बार बता देती हूँ तो आपको पता चल जाएगा ये साड़ी कितनी प्यारी, खूबसूरत और कितनी प्रॉपर लेंथ की साड़ी है। कहीं से भी कटौती नहीं करते कि कहीं से छोटी कर दी कि पाँच साढ़े पाँच मीटर की साड़ी कर दी, बिल्कुल भी नहीं। ये रहेगा इसका ब्लाउज पीस। आप डिज़ाइनिंग देखिए दोस्तों, अगर डिज़ाइनिंग में फोकस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे जो डिज़ाइनर्स है वो डिज़ाइनिंग में कितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं। ये डिज़ाइन अलग, पल्लू का डिज़ाइन अलग और ब्लाउज का डिज़ाइन कम्प्लीटली अलग। कैटलॉग का नाम था रासलीला। अब दूसरा कैटलॉग रहेगा काला फुलझड़ी के नाम से। काला फुलझड़ी के नाम से ये दूसरा कैटलॉग रहेगा। ये कैटलॉग देखिए, ये कलेक्शन देखिए। अब दोस्तों मैं कैटलॉग इसलिए बोलती हूँ कि क्योंकि पूरा का पूरा साड़ी आपको बंच में लेना पड़ेगा, पूरा एक कैटलॉग के डिज़ाइन के हिसाब से आएगा। चार का सेट, पाँच का सेट या छः के सेट के हिसाब से आपको साड़ियाँ मिलेगी, क्योंकि हम एक manufacturers है। काफ़ी लोग पूछते हैं कि हमको सिंगल पीस का रेट बताओ, हमको दो साड़ी पसंद आई, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको लेनी तो पूरी की पूरी बंच ही पड़ेगी हमारे पास, क्योंकि हम manufacturers हैं, हम होलसेलर से भी ज़्यादा अच्छे सस्ते दाम में हर चीज़ें देते हैं और एकदम फैक्ट्री रेट में आपको चीज़ें मिल जाती है। अभी काफ़ी लोग यहाँ पे surat में हैं जो manufacturers बोल के चीज़ों को बेचते हैं पब्लिक स्टंट के लिए, लेकिन एक्चुअली वो लोग manufacturers नहीं होते। आप उनके साथ अगर कंपैरिजन करोगे रेट का तो भी आपको पता चल जाएगा कि हम एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग रेट में, फैक्ट्री के रेट में चीज़ों को आप तक पहुंचाते हैं। ये देखिए, ये साड़ी देखिए, फ्लावर की डिज़ाइन की गई है, चेक्स चेक्स में डिज़ाइन की गई है। इसका पल्लू तो आपको मैंने दिखाई दिया, साथ ही साथ ब्लाउज पीस आगे लगाया हुआ है। तो आपको इसका नाम याद रखना है और इनकेस आपको नाम कभी याद ना रहे तो कोई बात नहीं, आप आराम से साड़ी का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको कोई भी डिज़ाइन इसमें से पसंद आती है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको इसका प्राइस जानना है, क्योंकि मैं हर एक साड़ी का प्राइस स्क्रीन पे नहीं बता सकती, तो आपको अगर किसी भी साड़ी का प्राइस जानना है तो उसके लिए जो स्क्रीन पे दिया गया नंबर होता है उस पर आपको कॉल लगाना है। हमारी टीम आपको पी डी एफ भी भेजेगी, इसके कलर ऑप्शंस भी भेजेगी, फैब्रिक की डिटेल्स भी भेजेगी और साथ ही साथ इसका प्राइस भी आपको भेज देगी।
तो बढ़ते आगे दूसरे कलेक्शन की और ये देखिए कितनी खूबसूरत सी साड़ी है, वाइट कलर का एकदम अंदर से डिजाइन किया गया है, हल्के हल्के से पिंक की भी लाइनिंग दी गई है। इस इस कैटलॉग का नाम रहेगा गढ़वाल कोकिला। कैटलॉग का नाम याद रखिए, गढ़वाल कोकिला के नाम से ये पूरा कैटलॉग रहेगा। अगेन इसमें आपको कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, अलग अलग कलर्स मिलेंगे, पूरा पूरा बंच आपको लेना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं दूसरी साड़ी की ओर, इसका नाम रहेगा गढ़वाल वुमेन। कैटलॉग का नाम अगर दोस्तों याद नहीं रहता तो स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, स्क्रीनशॉट मिस मत कीजिएगा। मुझे पता है कि इन सब साड़ियों में से आपको काफ़ी कलेक्शन ऐसा देख के मन कर रहा होगा कि अरे ये कलेक्शन तो मेरी दुकान में होनी ही चाहिए, तो वेट मत कीजिए, यहाँ पे आइए। और इन केस आप यहाँ पे नहीं आ पाते तो कोई बात नहीं, ऑनलाइन सुविधा भी है, सी ओ डी की सुविधा भी है, कपड़ा आपके पास पहुँच जाता है आपके घर पे, उसके बाद आप पैसा दीजिए। अब इससे ज़्यादा सुविधा, इससे ज़्यादा फैसिलिटीज़ आपको कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं देने वाली। ये कैटलॉग का नाम रहेगा गढ़वाल ओपरो। गढ़वाल ओपरा के नाम से ये पूरी साड़ी रहने वाली है। इसके भी आपको सेट मिलेंगे, कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे सारे के सारे, जो भी कलर्स होंगे पूरा का पूरा बंच आपको लेना पड़ेगा। ये देखिए इसका पल्लू कितना खूबसूरत सा पल्लू है, पूरे पान के डिजाइन की गई है, प्यारा सा कलर है। कलर की बात करो तो भी बहुत खूबसूरत है। गढ़वाल ओपरा के नाम से ये पूरा कैटलॉग रहेगा। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक cotton की साड़ी स्टॉकिंग नहीं की है, क्योंकि cotton एक ऐसी चीज़ है जो उड़ीसा, साउथ, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना काफ़ी जगह पे बहुत ज़्यादा चलता है। हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा cotton की डिमांड आती है, क्योंकि एक्चुअली देखने जाओ तो हर एक चीज़ की डिमांड बहुत ज़्यादा है। sarees की जहाँ तक बात करें तो आजकल लेडीज़ अलग अलग टाइप की sarees, अलग अलग फैब्रिक की sarees पहनना पसंद करती है। ये देखिए इसका डिज़ाइन कितना खूबसूरत सा है, फ्लावर डिज़ाइन में बना गया है। cotton में भी इतना डिफरेंट और इतना यूनिक डिज़ाइन भी आपको हमारे यहाँ मिल जाएगी। इसके साथ ही आप ये झालर देखिए, पल्लू में जो झालर लगाया गया है वो कितनी खूबसूरती से इस चीज़ को बताता है। तो आपने देख लिया, अब लास्ट कलेक्शन आपको मैं दिखाऊंगी, ये वाला रोज रॉयल के नाम से ये पूरी साड़ी रहेगी और साड़ी की फैब्रिक भी बहुत अच्छी है, विथ ब्लाउज पीस ही रहता है हर एक चीज़। बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं है कि हम मैन्युफैक्चरिंग या फैक्ट्री रेट में आपको चीज़ें दे देते हैं तो ब्लाउज का मटीरियल छोटा कर दे या साड़ी की लेंथ छोटी कर दे। साढ़े छः मीटर के हिसाब से आपको पूरी साड़ी मिलेगी, साथ में ब्लाउज भी मिलेगा। वॉश करोगे तो कलर भी कहीं से फेड नहीं होने वाला, चाहे आप वॉशिंग मशीन में वॉश करो या हाथ से वॉश करो। अगर वर्क है तो वर्क भी नहीं हिलेगा, वीविंग है तो धागा भी कहीं से नहीं हिलने वाला। आप देखिए फिनिशिंग की बात करो तो प्रीमियम क्वालिटी, एकदम ए क्लास क्वालिटी की आपको फिनिशिंग मिलेगी। डिजाइनिंग की बात करो, कलर कॉम्बिनेशन की बात करो तो सब कुछ बेहतरीन तरीके से हमारे यहाँ बनाया जाता है। तो आज का कलेक्शन मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। इसके आगे भी आपको और कलेक्शंस देखने हैं तो आपको हमारे साथ जुड़े रहना पड़ेगा, ट्यून इन करके रहना पड़ेगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा ताकि कभी भी कोई नया कलेक्शन मैं आपके लिए लेके आऊँ तो आप उसके साथ अपडेटेड रहो। तो फिर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि वीडियो कैसा लगा, कलेक्शन कैसा लगा और कौन सा कलेक्शन आप आगे नेक्स्ट वीडियो में देखना चाहते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया।